हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Mr. HORROR EXPLAINER में। आज की इस वीडियो में मैं जो मूवी एक्सप्लेन करने वाला हूं उसका नाम है tin and tina और ये मूवी 2023 में रिलीज हुई है और ये एक साइकोलॉजिकल हॉरर मूवी है। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है। मैं इस वीडियो के जरिए मैं अपने चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर का अचीवमेंट कंप्लीट करना चाहता हूं, तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मूवी की शुरुआत में हमें 1981 स्पेन में एक कपल को दिखाया जाता है जिसका नाम एडोल्फो और लोला है और दोनों शादी करते हैं। और यहाँ हमें पता चलता है कि लोला प्रेग्नेंट भी थी। जब वो दोनों शादी करके बाहर निकलते हैं तो हम देखते हैं कि उसकी बॉडी में से ब्लीडिंग होना शुरू हो जाता है, जिसके चलते उसे हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है, जहां डॉक्टर लोला से कहती है कि वो माँ कभी नहीं बन पाएगी। ये सुनकर लोला बहुत ही ज्यादा अपसेट हो जाती है। इधर हमें और एक चीज पता चलता है कि लोला का एक पैर नकली है, मतलब कि उसका एक पैर कट चुका है और उसके लिए वो एक आर्टिफिशियल पैर लगाकर चलती है। लोला को जब पता चला कि वो माँ कभी नहीं बन सकती, तब से वो हर समय उदासी रहती है और उसे देखकर उसका हस्बैंड एडोल्फो को भी बुरा लगता है और वो फैसला करता है कि हमें एक बच्चा एडॉप्ट करना होगा, जिसके चलते लोला खुश रह पाएगी। अगले दिन हम देखते हैं कि दोनों ऑर्फनेज पहुंच जाती है और वहां लोला बहुत सारे विकलांग बच्चे को देखती है, मगर वहां की इंचार्ज सिस्टर उन दोनों को tin और tina से मिलवाती है। यहाँ हम tin और tina को देखते हैं जिसका शरीर पूरा सफेद है और दोनों अजीब तरह से दिखते हैं। उन दोनों को देखकर लोला का मन खुश हो जाता है और वो अच्छा फील करने लगती है, मगर एडोल्फो लोला को समझाता है कि ये दोनों बच्चे बहुत ही बड़े हैं, मगर लोला एडोल्फो को समझाती है कि इन्हें एक गार्जियन की जरूरत है और हमें इन्हें गोद लेना चाहिए। ये सुनकर एडोल्फो अपनी पत्नी की खुशी के चलते tin और tina को अडॉप्ट कर लेते हैं और उन्हें घर ले आते हैं। घर पहुंचते ही लोला उन दोनों को अपने कुत्ते से मिलवाती है जिसका नाम कुकी है, मगर कुकी उन दोनों को देखकर भौंकने लगता है। tin और tina को लोला अपना कमरा दिखाती है। रात के समय जब सभी डिनर करने के लिए बैठते हैं, एडोल्फो खाना खाना शुरू कर देता है, मगर उसे देखकर tin और tina कहते हैं कि क्या आप लोग प्रार्थना नहीं करेंगे। ये सुनकर एडोल्फो प्रार्थना करना शुरू कर देता है और उसके बाद सभी खाना खाने शुरू कर देते हैं। यहाँ हमें पता लगता है कि tin और tina दोनों ही बहुत ही धार्मिक है और वो दोनों बाइबल में लिखी हर नियम को बहुत ही ज्यादा मानते हैं। सोने से पहले लोला उन दोनों का सामान खोलती है, जहां उसे एक बाइबल मिलता है और एक क्रॉस का निशान भी मिलता है। अगले दिन हम देखते हैं कि tin और tina जब ब्रेकफास्ट करने के लिए बैठते हैं, दोनों लोला से कहते हैं कि क्या आप भगवान से मिलना चाहेंगे। तो फिर tina tin का मुंह एक बैग से बांध देती है और उसका दम घोटने लगती है। tin तड़पने लग जाता है, मगर ऐसा करने से उन दोनों का मानना है कि हमें भगवान दिखाई देते हैं और हम जो चाहे उनसे मांग सकते हैं। ये देखकर लोला थोड़ा घबराने लगती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि tin और tina एक स्कूल में भर्ती होते हैं, जहां उसके क्लास में एक मोटा बच्चा उसको देखकर चिढ़ाने लगता है और कहता है कि ये दोनों बच्चे ड्रैकुला के बच्चे हैं क्योंकि इन दोनों का स्किन व्हाइट है। घर आने के बाद tin और tina लोला से पूछते हैं कि क्या हम ड्रैकुला के बच्चे हैं। लोला कहती है कि नहीं, बस थोड़े से अलग हो और अलग होना अच्छी बात है। उसी रात जब tin और tina सोने जा रहे थे तभी वहां पर लोला आ जाती है और उनके साथ खेलने लगती है। मगर हम अचानक देखते हैं कि tina लोला के चेहरे पर एक कपड़े को बांध देती है और उसका गला घोटने लगती है। मगर दोनों लोला से कहते हैं कि भगवान से कुछ मांगो और क्या आपको भगवान दिख रहे हैं। मगर थोड़ी देर में tina उसके चेहरे से वो कपड़े को हटा देती है। तभी वहां पर एडोल्फो पहुंच जाता है और दोनों बच्चों पर गुस्सा करने लगता है। फिर tin और tina दोनों लोला के कमरे में आते हैं और उससे माफी मांगते हैं, मगर वहां उसका कुत्ता कुकी उन दोनों को देखकर भौंकने लगता है और उसे शांत करने के चक्कर में कुकी लोला के हाथ को काट देता है और वहां से भाग जाता है। अगले दिन सुबह हम देखते हैं कि वो मोटा बच्चा अपने कुछ दोस्तों के साथ tin और tina के पास आता है और उन दोनों को परेशान करने लगता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि एडोल्फो और लोला अपने बीच टाइम स्पेंड करने के लिए एक कमरे में चले जाते हैं। तभी tin और tina डिसाइड करते हैं कि कुकी को सजा देनी होगी क्योंकि उसने लोला के हाथ को काट दिया था। इसके लिए दोनों बाइबल पढ़ते हैं कि कुकी को कौन सी सजा देनी चाहिए। इसके बाद tina लोला के कमरे से बेहोशी की दवा चुरा कर कुकी के खाने में मिला देती है, जिसके चलते कुकी उस खाने को खाकर बेहोश हो जाता है और tin और tina उसे पकड़कर घर के अंदर ले आते हैं और उसे काटने लगते हैं क्योंकि इस तरह की चीजें वो दोनों बाइबल में पढ़े थे। और इसके बाद खून से लथपथ दोनों लोला और एडोल्फो के पास जाते हैं। tina कहती है कि कुकी उठ नहीं रहा है। वो दोनों अपने कुत्ते को देखने के लिए जाती है और वो देखते हैं कि कुकी मर चुका है। ये देखकर लोला रोने लगती है क्योंकि कुकी उसके दिल के बहुत ही करीब था। मगर ये देखकर दोनों बच्चे एडोल्फो से पूछते हैं कि कुकी को क्या हो गया है। और यहाँ ये सब देखकर आप लोगों को लगेगा कि tin और tina जानबूझ करके ये सब नहीं कर रहे हैं और वो दोनों इतना ज्यादा धार्मिक है कि हर चीज को वो दोनों बाइबल में उसका इलाज ढूंढते हैं। खैर इसके बाद एडोल्फो कुकी को जमीन में गाड़ देता है और लोला को समझाता है कि tin और tina नादान है और इन्हें हमारी जरूरत है। मगर ये सब चीज देखकर लोला अंदर ही अंदर डरने लगती है। फिर एक दिन रात को tin और tina दोनों फोक से अपने पैरों में छेद करने लगते हैं। ये सब देखकर लोला उनसे फोक को छीन लेती है और उसके पैरों को फर्स्ट एड करने लगती है। लोला पूछती है कि तुम लोग ये सब क्या कर रहे हो, तो tin और tina कहते हैं कि बाइबल में ऐसा ही लिखा हुआ था। लोला उन दोनों को समझाती है कि बाइबल में लिखी हुई हर बात को अपने जीवन में अप्लाई नहीं करना चाहिए और इस उम्र में तुम लोगों को खेल कूद और मौज मस्ती करना चाहिए। ऐसे ही करते करते न्यू ईयर का दिन आ जाता है और उस रात एडोल्फो tin और tina के साथ मस्ती करता है। तभी हम देखते हैं कि लोला बेहोश हो जाती है। हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद डॉक्टर उन्हें बताता है कि लोला मां बनने वाली है और इसी खुशी में tin और tina दोनों नाचने लगते हैं। फिर tin और tina दोनों लोला के बच्चे को सेक्रीफाइस करने के लिए पूछते हैं और कहते हैं कि जिस तरह जीसस ने अपने आप को कुर्बान करके इंसानों को बचाया था, तो क्या उसी तरह हम दोनों को बचाने के चक्कर में क्या आप अपने बच्चे को कुर्बान कर देंगे? ये सुनकर लोला हैरान हो जाती है। फिर अगले दिन सुबह हम देखते हैं कि सभी बच्चे चर्च के लिए निकलते हैं, जहां वो मोटा बच्चा फिर से tin और tina को चिढ़ाने लगता है। मगर थोड़ी देर के बाद हम देखते हैं कि चर्च के अंदर में वही मोटा बच्चा अधमरे हालत में आता है और वहां पर गिर जाता है और उसे हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। फिर रात के समय लोला tin और tina से पूछती है कि ये वो वही लड़का है जो तुम लोगों को परेशान करता था, और पूछती है कि क्या उसकी ये हालत तुम लोगों ने की है। ये सुनकर दोनों कहते हैं कि हम उस लड़के के लिए प्रार्थना करेंगे, और फिर वो दोनों सोने के लिए चले जाते हैं। अगले दिन सुबह लोला को उसी मोटे बच्चे की माँ का फोन आता है। उसकी माँ कहती है कि उसका बेटा अब कोमा में चला गया है और पुलिस का कहना है कि वो एक पत्थर से फिसल कर गिर गया था, मगर मेरा मानना है कि उस समय तुम्हारे दोनों बच्चे उसके साथ थे और उन लोगों के कारण ही कुछ ऐसी घटना हो गई है जिसके कारण मेरे बेटे की ये हालत हो गई है। ये सुनकर लोला को विश्वास हो जाता है कि ये सब के पीछे tin और tina का हाथ है। इसके बाद लोला उसी ऑर्फनेज में जाती है जहां tin और tina को लेकर आई थी, लेकिन वहां सिस्टर दोनों के बारे में अच्छी बातें ही करती है और कहती है कि वो दोनों बहुत ही धार्मिक है और कभी भी कोई भी गलत काम नहीं करते। फिर एक रात जब tin और tina सो रहे थे, लोला उसके कमरे में जाकर उसकी बाइबल ले लेती है और उसमें देखती है कि कुकी जो कि मर चुका था उसका ड्राइंग बनाया हुआ था और अगले पेज में उसमें उसी मोटे बच्चे की ड्राइंग भी बनाया हुआ था जिसे उन दोनों ने अधमरा कर दिया था। ये देखकर लोला को यकीन हो जाता है कि इन सब के पीछे उन दोनों का ही हाथ है और ये सब बातें लोला एडोल्फो को बताती है, मगर एडोल्फो उसकी बातों को नहीं मानता है और कहता है कि ये दोनों बच्चे हैं और इस तरह के काम वो दोनों नहीं कर सकते। अगले दिन जब tin और tina दोनों सो के उठते हैं तो उन्हें वहां पर उनका बाइबल नहीं दिखता है। जब वो दोनों लोला के पास जाते हैं, लोला उन दोनों को से कहती है कि आज के बाद तुम दोनों बाइबल नहीं पढ़ोगे और लोला उस बाइबल को एक बक्से के अंदर लॉक कर देती है। मगर ये भी कहती है कि जब तुम दोनों बड़े हो जाओगे तब जाकर तुम दोनों बाइबल पढ़ सकते हो। कुछ दिनों के बाद हम देखते हैं कि लोला के बाल अपने आप झड़ने लगते हैं और वो समझ जाती है कि tin और tina ने ही कुछ ऐसा किया है जिसके चलते मेरे बाल झड़ रहे हैं और वो ये सब बातें एडोल्फो को बताती है, मगर एडोल्फो लोला की बात को नहीं मानता है। अगले दिन लोला को उसी मोटे बच्चे की माँ का फोन आता है और वो कहती है कि मेरा बच्चा अब इस दुनिया में नहीं है और ये सुनकर लोला बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाती है। फिर एक दिन एडोल्फो अपने काम के चलते कुछ दिनों के लिए बाहर चला जाता है और tin और tina से कहता है कि अपनी माँ का ख्याल रखने के लिए। फिर हम देखते हैं कि अगले दिन लोला जब अपनी नींद से उठती है, वो देखती है कि उसके दोनों हाथ बंधे हुए हैं और tin और tina दोनों उसे दूध पिलाते हैं जिसमें पॉइजन मिला हुआ था, मगर लोला उस दूध को नहीं पीती है। फिर tin एक इंजेक्शन लेकर आता है और उसमें दूध भरकर जैसे ही उसके पेट में इंजेक्ट करने की कोशिश करता है, लोला अपने हाथों को छुड़ा लेती है और वहां से भागती है और एक छुरी उठाकर अपने आप को बचाने की कोशिश करती है, मगर तभी वहां पर एडोल्फो घर वापस आ जाता है। एडोल्फो लोला को देखकर समझ रहा था कि लोला बच्चों के साथ कुछ गलत करने वाली थी, लेकिन तभी हम देखते हैं कि लोला का वाटर ब्रेक हो जाता है, मतलब कि उसकी डिलीवरी का टाइम हो चुका था। डिलीवरी होने के बाद एडोल्फो लोला को समझाता है कि अब हम दोनों अपनी जिंदगी एक नए सिरे से शुरुआत करना चाहते हैं, मगर लोला एडोल्फो को समझाती है कि tin और tina दोनों उसके साथ जबरदस्ती कर रहे थे और उसे मारने की कोशिश कर रहे थे, मगर एडोल्फो की बात सुनकर लोला उसकी बात मान जाती है। फिर अगले दिन हम देखते हैं कि एडोल्फो अपने घर को टीवी के बाहर लगा देता है क्योंकि उस दिन फुटबॉल का मैच शुरू होने वाला था। तभी चुपके से tin और tina दोनों बक्से को खोलकर अपना बाइबल निकाल लेते हैं। इधर लोला अपने बच्चे का ध्यान रख रही थी और खाना बना रही थी। फिर जब लोला फ्रिज खोलती है तो वो देखती है कि वहाँ पर अंडे है ही नहीं, तो वो अंडे लेने के लिए फार्म चली जाती है। इधर हम देखते हैं कि एडोल्फो फुटबॉल मैच देख रहा था, तभी चुपके से tin और tina दोनों लोला के बच्चे को उठाकर स्विमिंग पूल के पास लेकर चले जाते हैं और उसके बच्चे के पैर को पकड़कर पानी में डुबा देते हैं और बाइबल में कुछ मंत्र पढ़ने लगते हैं। तभी लोला को एहसास होता है कि कुछ गड़बड़ हो रहा है क्योंकि एडोल्फो बाहर मैच देख रहा था और किचन के अंदर कोई भी नहीं है। तभी जब लोला बाहर जाकर देखती है कि tin और tina दोनों उसके बच्चे को पानी में डुबा रहे हैं, वो जल्दी से अपने बच्चे को बाहर निकाल लेती है और एडोल्फो पर चिल्लाने लगती है और कहती है कि तुम कैसे बाप हो और तुम अपने बच्चे पर ध्यान नहीं रख रहे हो। ये सब देखकर एडोल्फो दोनों के ऊपर गुस्सा करने लगता है और उनके बाइबल को जला देता है और दोनों को वापस ऑर्फनेज छोड़ देता है। इसके बाद एडोल्फो और लोला दोनों एक रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए जाते हैं, मगर लोला एडोल्फो से नाराज थी और उससे बात नहीं कर रही थी क्योंकि वो अपने बेटे पर ध्यान नहीं देता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि ऑर्फनेज में जहां हमें पता चलता है कि सिस्टर ही वही औरत है जिसके चलते सारे बच्चे को इस तरह के ज्ञान मिल रहा है। फिर घर वापस लौटते समय हम देखते हैं कि एडोल्फो बहुत ही तेजी से गाड़ी चला रहा था, तभी सामने अचानक एक जानवर आ जाता है जिसके चलते एडोल्फो जोर से ब्रेक मारता है, मगर फिर भी दोनों ठीक थे और घर वापस आ जाते हैं। फिर जब लोला अपने बच्चों को सुला देती है, लोला एडोल्फो के पास जाती है और अपने शादी वाली अंगूठी को उतार देती है। ये देखकर एडोल्फो समझता है कि लोला उसे छोड़कर जाने वाली है, मगर एडोल्फो उसे समझाता है और कहता है कि मैं एक अच्छा बाप बनूंगा और मैं जानता हूँ कि मैं अच्छा बाप नहीं हूँ, मगर मैं अपने आप को सुधारूंगा। उसकी बात सुनकर लोला उसकी बात मान जाती है। तभी उसका टीवी का सिग्नल भी खराब हो जाता है और उसे ठीक करने के लिए एडोल्फो एंटीना ठीक करने के लिए चला जाता है। तभी हम देखते हैं कि उसके घर में गाना बजना शुरू हो जाता है और लोला समझती है कि tin और tina दोनों वापस घर में आ चुके हैं, लेकिन तभी अचानक घर के लाइट ऑन ऑफ होने लगते हैं। लोला बाहर चेक करने के लिए जाती है और वो देखती है कि एडोल्फो को करंट लगने के कारण वो जल रहा था और उसे बचाने के लिए लोला छत की तरफ दौड़ती है, लेकिन एडोल्फो घर के अंदर पहुंच जाता है और वो वहीं पर जल के मर जाता है। फिर लोला अपने बच्चे को बचाने के लिए अपने कमरे में जाती है, लेकिन उसका बच्चा वहां पर था ही नहीं। वो मदद मांगने के लिए बाहर चिल्लाती है, मगर उसकी आवाज कोई नहीं सुन रहा था। इसके बाद लोला अपने मुंह को कपड़े से बांध देती है और भगवान को याद करती है और कहती है कि मेरे बच्चे को वापस लेकर आने के लिए। तभी थोड़ी देर के बाद हम देखते हैं कि लोला को उसके बच्चे की रोने की आवाज सुनाई देने लगती है। लोला अपने बच्चे को बचा लेती है और घर के बाहर चली जाती है, लेकिन उसकी हालत खराब हो गई थी और उसे हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। यहाँ हम देखते हैं कि ऑर्फनेज की सिस्टर उससे मिलने के लिए आती है और लोला से कहती है कि तुम्हारे पति अब इस दुनिया में नहीं है, मगर तुम्हारा बेटा सुरक्षित है। लोला सिस्टर से कहती है कि कल रात tin और tina मेरे घर आए थे, मगर उसकी बात सुनकर सिस्टर कहती है कि वो दोनों बच्चे इतनी रात को तुम्हारे घर कैसे आएंगे, और ये भी कहती है कि tin और tina को दोनों मैंने ही अपने कमरे में सुला दिया था। सिस्टर की बात सुनकर लोला को यकीन हो जाता है कि tin और tina मासूम है। और जब एडोल्फो का अंतिम संस्कार हो रहा था तो उस समय लोला वापस tin और tina को अपना लेती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पे खत्म होती है। इस फिल्म में हॉरर एलिमेंट बहुत ही कम दिखाया गया है और इस फिल्म से हमें ये पता चलता है कि tin और tina दोनों बहुत ही मासूम हैं, लेकिन सभी बच्चों के पीछे वही सिस्टर का हाथ है और सिस्टर ने ही सभी बच्चों का ब्रेन वॉश किया है और सारे बच्चे जो कुछ भी सीखे हैं वही चीज अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हैं और इसी के चलते कुछ ना कुछ गलत होते रहता है। और अगर आपको ये वीडियो का एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।